दिन स्वयं को और जिन्होंने आपको दर्द दिया है उन्हें माफ करना। आज का पाठ माफ करने के बारे में है, स्वयं को और उन्हें जिन्होंने आपको चोट पहुंचाई है। माफ करके अपने दिल को स्वयं को प्रेम करने के लिए नए स्तर पर ले जाने के बारे में है। पिछले दो हफ्तों में आपने उन कई धारणाओं से मुक्त होने की दिशा में काम किया है जो आपको बदलने से रोक रही थी। मैं जानती हूँ यह आसान काम नहीं था, इसलिए स्वयं को अपनी प्रगति का जश्न मनाने के लिए समय दें। आज आपको आईने में देखकर इतना हल्का महसूस करते हुए कैसा लग रहा है? एक गहरी सांस अंदर खींचें। अब सांस छोड़ते हुए कहें, आह, मैं अपने अतीत को जाने दे रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। क्षमाशीलता, माफ करना हम सभी के लिए एक मुश्किल शत्रु है। हम ऐसे ब्लॉक्स का निर्माण कर लेते हैं जो हमें कई वर्षों तक जकड़े रहते हैं। मेरे हाथ थामे और हम साथ में अपने आप को और दूसरों को जिन्होंने हमें चोट पहुंचाई है माफ करना सीखने की ओर काम करते हैं। आप ऐसा कर सकते हैं। माफी स्वयं को प्रेम करने के लिए हमारे दिल के दरवाजे खोलती है। यदि आपको स्वयं को प्रेम करने में कोई समस्या है तो आप एक क्षमाशीलता, अक्षमशीलता की स्थिति में फंस जाते हैं। हम में से कई लोग वर्षों तक दुर्भावनाएँ पालकर बैठे रहते हैं। हम किसी के अपने साथ किए किसी काम की वजह से आत्मसंतुष्ट महसूस कर सकते हैं। मैं इसे आत्मसंतुष्ट असंतोष के कारावास में फंसा होना कहती हूँ। हम सही साबित हो जाते हैं लेकिन खुश कभी नहीं हो पाते। आप मुझसे असहमत होकर कह सकते हैं, लेकिन आप नहीं जानती उस व्यक्ति ने मेरे साथ क्या किया, वह माफ करने के लायक नहीं है। जब आप माफ करने के लिए तैयार नहीं होते तो स्वयं के साथ बहुत गलत करते हैं। मन में कड़वाहट रखने का मतलब है प्रतिदिन जहर का एक चम्मच पीना। वह जहर आपके अंदर जमा होकर आपको नुकसान पहुंचाता है। आपने अपने आप को अतीत से बांधे रखकर स्वस्थ और स्वतंत्र रखना असंभव है। एक बहुत बड़ा आध्यात्मिक पाठ जो आप सीख सकते हैं वह है इस बात को समझ लेना कि हर व्यक्ति हर क्षण जितना अच्छा कर सकता है कर रहा है। लोग अपनी समझ, जागरूकता और ज्ञान के साथ इतना ही कर सकते हैं। निरपवाद रूप से जो लोग दूसरों के साथ दुर्व्यवहार करते हैं उनके साथ बचपन में दुर्व्यवहार हुआ होगा। जितना अधिक उनके साथ हिंसा का स्तर होगा उतना ही अधिक उनके अंदर का दर्द होगा और उतना ही अधिक वे दूस, उसे दूसरों पर निकाल सकते हैं। इसका अर्थ यह नहीं है कि उनका बर्ताव स्वीकार्य या क्षम्य है। हालाँकि आपके अपने आध्यात्मिक विकास के लिए आपको उनके दर्द का एहसास होना चाहिए। जिस घटना को आपने अपने अंदर दबा कर रखा है वह बीत चुकी है, शायद बहुत पहले।
उसे जाने दें, स्वयं को उससे मुक्त होने दें, अपने बनाए इस व्यक्तित्व कारावास, व्यक्तिगत कारावास से बाहर आएँ और जीवन की धूप में कदम रखें। यदि स्थिति जारी रहती है तो स्वयं से पूछें कि आप स्वयं को इतना कम क्यों समझते हैं कि अभी तक उस बात को बर्दाश्त कर रहे हैं। आप ऐसी स्थिति में क्यों रहते हैं? आपके पास एक विकल्प है, आप उस बात में अटक कर कड़वाहट से भर सक, भरे रह सकते हैं या स्वेच्छा से अतीत को माफ करके उसे जाने देकर स्वयं का भला कर सकते हैं और एक खुशियों भरे परिपूर्ण जीवन के निर्माण की ओर कदम बढ़ा सकते हैं। आप अपने जीवन को जैसा बनाना चाहते हैं बनाने के लिए स्वतंत्र हैं, क्योंकि आपके पास चुनाव करने की स्वतंत्रता है। आज के पाठ का उद्देश्य है आपके आत्मसम्मान को उस स्तर तक बढ़ाने में आपकी मदद करना कि आप अपने जीवन में सिर्फ प्रेम भरे अनुभव को प्रवेश करने दें। कृपया हिसाब बराबर करने की कोशिश में अपना समय बर्बाद न करें, उससे कोई काम नहीं बनेगा। जो आप दूसरों को देते हैं वह हमेशा आपके पास लौट कर आता है, इसलिए अतीत को छोड़ दें और स्वयं को प्रेम करने पर काम करें, फिर आपको एक शानदार भविष्य मिल सकता है। मैंने एक बहुत महत्वपूर्ण पाठ सीखा है कि आप जब लोगों को माफ करने का काम करते हैं तो उनके पास जाकर यह कहना आवश्यक नहीं है कि आपने उन्हें माफ कर दिया। कभी-कभी ऐसा करने का आपका मन हो सकता है, लेकिन आपको ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है। माफी में सबसे बड़ा काम आपके दिल में और आपके आईने के सामने किया जाता है। याद रखें, माफी शायद ही कभी दूसरों के लिए होती है, वह आपके लिए ही होती है। मुझसे कई लोगों ने कहा कि उन्होंने वास्तव में किसी को माफ कर दिया है और फिर दो महीने एक महीने बाद उनके पास उस व्यक्ति का फोन या ईमेल आया जिसमें उसने माफी कर देने की विनती की थी। ऐसा अधिकतर आईने के सामने माफी का अभ्यास करने के बाद होता है। इसलिए जब आप आज के पाठ में mirror work का अभ्यास करें तो अपने आप को गहराई से अपनी भावनाओं का अनुभव करने दें। आइए affirm करें, जब मैं स्वयं को माफ करता हूँ तो दूसरों को माफ करना आसान हो जाता है। आपके पंद्रहवें दिन का mirror work अभ्यास। मेरा मानना है कि आपकी माफी के काम से सबसे अधिक लाभ तब मिलता है जब आप उसे आईने के सामने करते हैं। मेरा सुझाव है कि किसी ऐसी जगह पर आईना तलाश करें जहां आप उसके आमने सामने आराम से बैठ सकें। मुझे अपने शयन कक्ष के दरवाजे के पीछे लगे लंबे आईने का उपयोग करना पसंद है। स्वयं को इस अभ्यास को करने का समय दीजिए और शायद आप इसे कई बार दोहराना भी चाहेंगे। हम में से अधिकांश को कई लोगों को माफ करने की आवश्यकता होती है। एक, आईने के सामने बैठकर आंखें बंद कर लें, कई बार गहरी सांसें लें, स्वयं को कुर्सी से चिपका हुआ महसूस करें। दो, अपने जीवन में मौजूद उन लोगों के बारे में सोचें जिन्होंने आपको चोट पहुंचाई है, उन्हें अपने मन के माध्यम से गुजरने दें। अब अपनी आंखें खोलें और उनमें से किसी एक से बात करना शुरू कर दें। जोर से कुछ कहें, तुमने मुझे बहुत गहरी चोट पहुंचाई है। मैंने सोचा था मैं कभी इससे उभर नहीं पाऊंगा, लेकिन अब मैं अपने अतीत से चिपक कर नहीं रहूंगा। मैं तुम्हें माफ करने के लिए तैयार हूँ। यदि अभी आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो ऐसा affirm करें, मैं तैयार हूँ। माफी की ओर बढ़ने के लिए आपकी इच्छा ही काफी है। तीन, एक गहरी सांस लें और फिर उस व्यक्ति को कहें, मैं तुम्हें माफ करता हूँ, मैं तुम्हें मुक्त करता हूँ। एक बार फिर गहरी सांस लें और कहें, तुम आजाद हो, मैं आजाद हूँ। चार, ध्यान दें आपको कैसा महसूस हो रहा है। आप प्रतिरोध महसूस कर सकते हैं या राहत महसूस कर सकते हैं। यदि आपको प्रतिरोध महसूस होता है तो गहरी सांस लेकर affirm करें, मैं अपने सभी प्रतिरोधों को बाहर निकालने के लिए तैयार हूँ। जब आप इस अभ्यास को करना जारी रखेंगे, आज या किसी और दिन, तो माफ करने वाले लोगों की अपनी सूची को लंबी कर दें। याद रखें, माफी कोई घटना नहीं है, यह एक प्रक्रिया है। आपको किसी व्यक्ति को माफ करने में अधिक समय लग सकता है। हर बार आपको माफी की प्रक्रिया में और गहराई में जाना पड़ सकता है। यह वह दिन हो सकता है जब आप कई लोगों को माफ कर पाएंगे। यह वह दिन भी हो सकता है जब आप सिर्फ एक व्यक्ति को माफ कर पाएंगे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इस अभ्यास को चाहे जिस तरीके से करें वह आपके लिए सही होगा। यह ब्रह्मांड और माफी आपकी उपस्थिति देख रही है। कभी-कभी माफी प्याज के छिलके उतारने जैसी होती है। परतें बहुत सारी हो तो प्याज को एक दो दिन के लिए अलग रख दें। आप बाद में वापस आकर एक और परत निकाल सकते हैं। इस अभ्यास को करने के लिए तैयार होने के लिए भी अपनी सराहना करें। आप स्वस्थ हो रहे हैं। शक्ति आपके अंदर है। आपका पंद्रहवें दिन का दैनिक अभ्यास। एक, कोई हल्का सा संगीत चला लें, कुछ ऐसा जिससे आपको शांति और आराम महसूस हो। अब अपनी दैनिकी और पेन हाथ में लें और अपने मन को भटकने दें। दो, अतीत में जाएं और उन सब चीजों के बारे में सोचें जिन पर आप स्वयं से नाराज हैं। उन्हें लिख लें, उन सबको लिख लें। आपको पता चल सकता है कि आपने पहली कक्षा में अपनी पैंट गीली हो जाने से हुए अपमान के लिए स्वयं को अभी तक माफ नहीं किया है। कितना लंबा समय है उस बोझ को ढोते रहने के लिए। तीन, अब इस सूची को लें और हर बात के लिए सकारात्मक एफर्मेशन लिखें। यदि आपने लिखा था मैं स्वयं को उस घटना के लिए कभी माफ नहीं करूंगा, तो आपका अफर्मेशन हो सकता है यह एक नया पल है, मैं जाने देने के लिए स्वतंत्र हूँ। याद रखें कि कभी-कभी स्वयं को माफ करने से दूसरों को माफ करना ज्यादा आसान होता है। अक्सर हम इस स्वयं में पूर्णता की अपेक्षा करते हैं और दूसरों से अधिक स्वयं के प्रति सख्त होते हैं। हालांकि अब इस पुराने रवैये से परे जाने का समय है। स्वयं को माफ कर दें, जाने दें, स्वयं को सहज और स्वतंत्र होने के लिए जगह दें। चार, और अब अपनी दैनिकी नीचे रखकर बाहर चले जाएं, किसी बीच पर, किसी पार्क में या किसी खाली स्थान पर, और स्वयं को दौड़ने दें। जॉगिंग न करें, दौड़ें, उन्मुक्त और बेतहाशा, कलाबाजियां खाएं, सड़क के किनारे उछलें और यह सब करते हुए हंसें। अपने भीतरी बच्चे को अपने साथ बाहर ले जाएं और थोड़ी मस्ती करें। किसी के देखने की परवाह न करें। यह सब आपकी आजादी के लिए है। पंद्रहवें दिन का आपका हार्ट थॉट, मैं माफ करता, कर सकता हूँ।
मैं जीवन के साथ एकाकार हूँ और जीवन मुझसे प्रेम करता है और समर्थन देता है, इसलिए मैं स्वयं के लिए प्रेम भरे एक खुले दिल का दावा कर सकता हूँ, करता हूँ। हम सब किसी भी दिए हुए क्षण में अपना भरसक प्रयास कर रहे हैं और यह बात मेरे लिए भी सच है। अतीत बीत चुका है। मेरे, मैं मेरे माता-पिता या असंतोष का उनका प्रतिरूप नहीं हूँ। मैं अपना स्वयं का अनूठा स्वरूप हूँ और मैं अपने दिल को खोलने का चुनाव करता हूँ। प्रेम, करुणा तथा समझ को अनुमति देता हूँ कि वे अतीत के दर्द की सभी स्मृतियों को बाहर कर दें। मैं जो कुछ भी बन सकता हूँ वह बनने के लिए स्वतंत्र हूँ। यह मेरे अस्तित्व का सच है और मैं इसे इसी रूप में स्वीकार करता हूँ। मेरे जीवन में सब कुछ ठीक है। आपके पंद्रहवें दिन का मेडिटेशन मेडिटेशन को कृपया यूट्यूब लिंक से संपूर्ण करें।